लॉरिंस पिश्णोई का नाम आज कल देश भर में बच्चे से लेकर बुजुर्ग तक की जुबान पर है। उसकी क्राइम कुंडली तो कुछ लोगों को जुबानी याद हो गई होगी। हलांकि इस तरह का प्राधी किसी का ना तो रोल मॉडल हो सकता है और ना कभी बनेगा। लेकिन इसके जुर्म की दुनिया बढ़ती जा रही है। सलमान खान के अलावा अब कोई और भी है जो बिश्णोई गैंग के निशाने पर आचुका है। दरसल ऐसे रिपोर्ट सामने आई है कि लौरेंस बिश्णोई गैंग के निशाने पर आफता पुनावाला भी है। बता दे कि पुनावाला पर मई 2022 में श्रद्धा वॉलकर की कथित तौर पर हत्या करने और फिर उसके शरीर के टुकडे टुकडे करने का आरोप है। सूत्रों के माने तो मीडिया रिपोर्टों पर संग्यान लेते हुए तेहार जेल प्रशासन भी अलर्ट हो चुका है। संग्यान लिया गया है। शरीर के 30 से भी ज्यादा टुकडे कर दिये गए थे। ये घटना तब सामने आई जब श्रद्धा के पिता ने गुमशुद्गी की डिपोर्ट दश कराई। जानगारी के मताबिक श्रद्धा के शरीर के टुकडों को फ्रिज में तीन हफते तक रखा गया और धीरे धीरे करके शहर के अनेके लाकों में फेक दिया गया था। आफता पुनवाला इस हत्या का आरूपी है जो अब लौरिंस बिश्नोई गैंग के निशाने पर आ चुका है।